चलिए तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर, changing the way of learning. wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, दोबारा आपके science के धमाकेदार सेशन में स्वागत है, जिसमें हम 15 मिनट में 45 क्वेश्चन जो है कवर करने वाले हैं। हर दिन मैं 4 बजे ये टेस्ट कराता हूँ। जितना आप रैपिड फायर में अपनी स्पीड बढ़ाएंगे, एक्यूरेसी बढ़ाएंगे, उतना ही आपके एग्जाम में आपको आउटपुट मिलने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। एक बार कमेंट बॉक्स में लिखना आवाज आ रही है। बाकी आप सभी जितने बच्चे देख रहे हैं, TEST-A-THON आपके लिए अवेलेबल होता है एसएससी रेलवे का, या आप जरूर दें स्कैन कोड यूज करके। आपकी Subscription फीस 22 जुलाई से हाइक होगी और उससे पहले आपको अभी ये मौका है 20% डिस्काउंट अवेल कर लेना, ये बहुत फायदेमंद होगा। ठीक है, नया ये ऑफर आपको लिमिटेड टाइम के लिए LIVEAMAN कोड पे अवेलेबल है। बाकी एस टी ट्वेंटी की एसएससी बैंक टेस्ट सीरीज आपके लिए एनरोल करने के लिए है, यूटिलाइज करिए। देखिए इस चीज का ध्यान रखिए, अनअकैडमी आस्क डाउट जैसे फीचर्स बेटा हर एक एग्जाम के लिए, ये पूरा टेस्ट जो है ना हर एक एग्जाम के लिए, कोई भी एग्जाम हो आप 4 बजे science का टेस्ट जरूर दीजिए, जरूरी है आपके लिए। ऐसे मैं 7 बजे भी कराता हूँ। अनअकैडमी आस्क डाउट जैसे फीचर्स, आपका 8 बजे का स्पेशल सेशन जो है, और टेलीग्राम चैनल। देखो टेलीग्राम चैनल इसलिए क्योंकि हर एक वीडियो का कंटेंट आपको जो है इस टेलीग्राम पे मिल जाता है। मैं आपको हर एक क्लास बिल्कुल टाइम पे जो है करा रहा हूँ और उसका कंटेंट भी फिर टाइम पे ही मिल जाएगा रिवीजन करने के लिए। Telegram channel Aman sir wifistudy पे अवेलेबल हो, जस्ट जुड़ जाना इसके जस्ट बाद। बाकी आपके लिए रेज हैंड का ऑप्शन, रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन है। Subscription अगर आप लें तो 20% डिस्काउंट है, ऑफर बढ़िया है, है ना। आइकॉनिक Subscription लीजिएगा क्योंकि नए बैचेस अवेलेबल होते हैं, जैसे सल्यूट बैच अवेलेबल है, तो ये सब एसएससी रेलवे गोल में है। गोल जब आप सिलेक्ट करें तो ये कोड लगाना LIVEAMAN इधर, इससे आपको क्या होगा, ये डिस्काउंट 20% हो जाएगा। तो ये मौका है आप सभी के लिए कोड लगा के डिस्काउंट लेने का। चलिए अब क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। Science के क्वेश्चन है, आपको मैं पूरे 45 क्वेश्चन कराऊंगा विद नंबरिंग। एक पर्टिकुलर टाइम दूंगा कि आपको 15 मिनट में जो है इन क्वेश्चंस को करना है। अगर आप डेली इस चीज की हैबिट बना लो तो आपको फायदा ज्यादा होगा। और ये सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, ठीक है, और सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपके जो है काम के ही होते हैं क्योंकि उन्हीं से आपकी एक्चुअल प्रैक्टिस होती है। ठीक है, चलिए आंसर क्या है पहले क्वेश्चन का बताइएगा। Super cooling stand for cooling at which of the following, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आ, क्या तारीख है आज, 19 तारीख है क्या? एक सेकंड रुकिएगा, आ, बस एक सेकंड रुकिएगा, सब कुछ ठीक है, लेकिन फाइल जो है 19 वाली लगानी थी।
ये क्वेश्चन आपके 19 वाले लगेंगे, ठीक है, बाकी सब ठीक है। एक सेकंड रुकिएगा, क्वेश्चन लगाते हैं 19 वाले, क्योंकि सारी फाइल एक जैसी है ना, 4 पीएम की। क्वेश्चन लगाएंगे 19 वाले, यहां से स्टार्ट करेंगे। एक नंबर क्वेश्चन यहां से है, ठीक है, क्योंकि कल के क्वेश्चन हो जाते नहीं तो। चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने। देखो इतना याद रहना चाहिए कि कल क्वेश्चन क्या किए थे, कल पहला ही क्वेश्चन वो किया था तो उसी से दिमाग में आ गया। आप बताइए पहला क्वेश्चन ये, फ्रिक्शन जो है किस वजह से होता है? दो सरफेस में जो फ्रिक्शन होता है वो किस वजह से होता है? तो बड़ा आसान क्वेश्चन है कि अगर फ्रिक्शन होगा तो वो किस वजह से होगा, इरेगुलरिटीज की वजह से या स्मूथनेस की वजह से, ठीक है। अगर फ्रिक्शन होता है तो किस वजह से होता है, इरेगुलरिटीज की वजह से होता है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, हाँ जी बताइए, फर्टिलाइजर में इसमें से कौन से एलिमेंट्स को यूज किया जाता है? बहुत ईजी क्वेश्चन, ठीक है। आपने कुछ ऐसा सुना हुआ है एनपीके, एनपीके टाइप को सुना हुआ है, उसी हिसाब से आंसर बताइएगा। फर्टिलाइजेशन जो होते हैं, जितने भी फर्टिलाइजर्स बनते हैं उसमें कौन से एलिमेंट को यूज किया जाता है? बेटा आंसर स्पीड में देना। मैंने आपको 4 और 7 बजे की हैबिट बनाने के लिए कहा है कि अगर ये हैबिट बना लो तो आपका पेपर में प्रैक्टिस बहुत अच्छी होगी आपकी, कि आप अच्छा प्रैक्टिस करके जाओगे स्कोर अच्छा आएगा। आंसर इस क्वेश्चन का एनपीके, एनपीके, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, पोटेशियम के है, और बस ध्यान रखिएगा एनपीके का पैटर्न यूज होता है, पोटेशियम इसके। बताइए टेलीविजन में इसमें से कौन सी ईएमटी वेव्स को यूज किया जाता है? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या। आसान क्वेश्चन है कि टेलीविजन में कौन सी ईएमटी वेव्स को यूज किया जाता है। नंबरिंग पूरी है और आपको करना भी स्पीड में आंसर, जितना क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे उतना बढ़िया। चल तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इसमें क्या यूज किया जाता है, इंफ्रारेड रेस को यूज किया जाता है। नाइट विजन डिवाइस में भी इंफ्रारेड को ही यूज किया जाता है, ठीक है। तो एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए फोर्थ क्वेश्चन, फ्लोरेंस की जो डिस्कवरी है it is an allotrope of carbon C sixty, और इसका डिस्कवरी किसके द्वारा किया गया था? बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन, डिस्कवरी किसने कर दी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए बेटा। पार्टिसिपेट करना, टाइम पे आ जाया करो, 4 बजे बेहतरीन पार्टिसिपेशन होना चाहिए आपका। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इसकी डिस्कवरी किसके द्वारा की गई थी, रिचर्ड स्मेली के द्वारा जो है इसकी डिस्कवरी की गई थी। पांचवा क्वेश्चन बताइए इसमें आंसर, स्टील में कितने परसेंट कार्बन होता है? कल मैंने एक क्वेश्चन ऐसा पूछा था कि भाई कितने परसेंट कार, सबसे ज्यादा कार्बन किसमें होता है। अब आज मैं सवाल पूछ रहा हूं कि स्टील में कितने परसेंट कार्बन होता है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। ऐसे क्वेश्चन बहुत मिलते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन आपको बहुत मिलेंगे, ये अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन बहुत आते हैं। चलिए बताइए आंसर क्या है। प्रदीप कुमार, उसके अलावा चंद्रकांत, नीरज, अश्रुति, विनोद, जितने बच्चे हैं जो आंसर टाइम पे दे रहे हैं भाई, और थोड़ा सा स्पीड बढ़ाओ बाकी सारे भी, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि भाई 0.1 से लेके 1.5% जो होता है वो स्टील में क्या होता है, कार्बन होता है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आंसर सही कुछ बच्चों का लेकिन, ठीक है। अर्जुन गलत आंसर दिया। Ilmenite is an ore of which of the following, ilmenite किसका हो रहा है जल्दी से बताइएगा। कुछ बच्चे गलत आंसर दे रहे हैं, संजय, प्रियंका, सही आंसर देना भाई, बिल्कुल टेस्ट है आपका एक तरीके से। एलमनाइट किसका हो रहा है बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन, एलमनाइट किसका हो रहा है कमेंट करिएगा।
चलो तो एलुमिनाइट किसका ओर है? टाइटेनियम का ओर है, ठीक है। Ilmenite is the ore of titanium. एक और क्वेश्चन देखिए, एसआई यूनिट ऑफ टेम्परेचर, पता है टेम्परेचर का एसआई यूनिट क्या है? What is the SI unit of temperature? Answer क्या है इस क्वेश्चन में? चलो तो एसआई यूनिट टेम्परेचर का इससे आसान कुछ नहीं हो सकता दोस्तों, केल्विन है। लेकिन क्या करते हैं बच्चे, इधर भी सेल्सियस लगा के आ जाते हैं, ठीक है, घोर अपराध हो जाएगा ये तो, है ना। डिवाइस कौन सा है जो अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करता है, एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, इसमें से कौन सा डिवाइस बताइए, कौन सा डिवाइस एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है? चलो तो बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। एसी को डीसी में कन्वर्ट करने वाला डिवाइस कौन सा है? रेक्टिफायर है या डायनामो है या फिर और कुछ होगा? तो आंसर इस क्वेश्चन का रेक्टिफायर। रेक्टिफायर यूज किया था। बहुत बार मैंने क्वेश्चन प्रैक्टिस में पहले भी कराया है, जब मैं सात बजे वाला टेस्ट लेता हूं तब भी मैं ये वाला क्वेश्चन डालता हूं, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, नौवां क्वेश्चन, बायोगैस जो यूज किया जाता है कुकिंग में वो किसका मिश्रण है? बताइए, बड़ा मिक्सचर, मिक्सचर किसका है बताइए? बायोगैस। बेटा बिल्कुल चार बजे टाइम पे आ जा करो, दस मिनट भी लेट मत करा करो, क्योंकि ये टेस्ट है, टेस्ट तो टाइम पे दोगे ना, चार बजे डेली आया करो। बायोगैस जो है किसका मिक्सचर है? Cooking biogas. चलो ये क्वेश्चन बहुत सारे बच्चे गलत करते हैं, आंसर है इस क्वेश्चन का। देखो कुकिंग बायोगैस की बात हो रही है इधर, ठीक है, बायोगैस की बात हो रही है। आंसर इस क्वेश्चन का मीथेन कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये नहीं है इस क्वेश्चन का, आइसोब्यूटेन नहीं है इस क्वेश्चन का। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, अमन सर wifistudy. बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, कौन सा कैटलिस्ट यूज किया था हाइड्रोजनेशन के लिए? टेंथ क्लास एनसीईआरटी क्वेश्चन। बताइए कौन सा कैटलिस्ट यूज किया जाता है हाइड्रोजनेशन प्रोसेस के लिए? अच्छा तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इसमें से कौन सा है? बहुत ही आसान, hydrogenation process tenth class NCERT, answer है इस क्वेश्चन का निकल। एक और क्वेश्चन देखिएगा, सन ग्लासेस बनाने के लिए इसमें से कौन सी ग्लास यूज किया जाता है? मैं सारे एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन पूछ रहा हूं, आपके पेपर का 90% पोर्शन जो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन का होता है, देखिए सन ग्लासेस में के जो ग्लास जो है कौन सा यूज किया जाता है सन ग्लासेस बनाने में, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत मिलेंगे, कौन सा किसका मिक्सचर है, ये सब क्वेश्चन आएंगे। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? Crook glass, crook glass use किया जाता है, पायरेक्स ग्लास नहीं है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए sphalerite is an ore of which of the following, बताइए स्पेलराइट किसका हो रहा है, कमेंट करिएगा। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, स्पेलराइट किसका और है, कमेंट करें, बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन, स्पेलराइट किसका और है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, स्पेलराइट किसका और है, जिंक का, ठीक है। जिंक के और भी बहुत सारे और मिल जाएंगे। गामा रेस की सबसे ज्यादा सिमिलरिटी किसके, मतलब गामा रेस किस रेस के जैसा है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
आंसर बताइए। सात बजे बिल्कुल टेस्ट होगा, सात बजे टेस्ट क्यों नहीं होगा भाई? सारे टेस्ट, सारी क्लासेस रखी हैं, ए टू जेड क्लास होती है हमेशा, ठीक है। सात बजे टेस्ट हंड्रेड परसेंट। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? गामा रेज की सिमिलरिटी किसकी तरह होती है? आंसर इस क्वेश्चन का एक्सरे। कुछ बच्चे बिल्कुल स्पीड में सही आंसर दे रहे हैं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे दिलीप, ठीक है, दिलीप ने तो शायद गलत ही आंसर दे दिया डी बोल के, ठीक है। जिसने भी सही आंसर दिया एक्सरे उसी का ही है, जैसे अमित हो गया। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइएगा डिस्टेंस ऑब्जेक्ट अर्थ, अर्थ पे ही डिस्टेंस ऑब्जेक्ट, सोच समझ के आंसर देना गलत हो जाता है। हमें जब जल्दी से आंसर देने होते हैं ना, थोड़ा सा माइंड एक्टिव रखो, और पेपर में तो ऐसा ही होता है, समय कम होता है, माइंड एक्टिव रखना पड़ता है। मैं उसी चीज की प्रैक्टिस कर रहा हूं जो पेपर में होने वाली है। अगर पेपर में आपको तीन चार घंटे दिए जाते तो मैं भी आपको तीन चार घंटे देता, आराम से देता। science को करने के लिए पंद्रह मिनट ही होंगे शायद, वो भी, वो भी शायद, ठीक है, उससे भी कम। चलिए आंसर इस क्वेश्चन का टेरेस्टोरियल टेलीस्कोप है, ये मत लगाना, सारे गलत कर रहे हो भाई, अर्थ पे ही देखने के लिए कह रहा है, दूरबीन नहीं तो यूज करोगे। बताइए नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस में क्या कन्वर्जन होता है? बताइए नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस में क्या किसमें कन्वर्ट होता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, प्रैक्टिस करो अच्छी। आपको ज्ञान बहुत है लेकिन प्रैक्टिस नहीं किया, उस ज्ञान को कहीं पे अप्लाई नहीं करके देखो, पेपर वाले दिन अप्लाई करोगे दिक्कत हो जाएगी। रोज चार बजे अप्लाई कराया करो science, रोज सात बजे अप्लाई कराया करो, जी के कंप्लीट पूरा, ठीक है, चाहे वो कुछ भी हो। फिर अमोनिया नाइट्राइट में कन्वर्ट होता है, कईयों ने गलत लिखा है डी। चलिए बताइए आइडियल वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस कितना होता है? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। आसान क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चन है, सोचने वाली बात है बस थोड़ी सी, लेकिन सोचना पड़ेगा इस क्वेश्चन में, गलत हो जाएगा नहीं तो। इन केस आपने नहीं सोचा तो ये क्वेश्चन होता है गलत। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इन केस आपने सही तरीके से नहीं सोचा तो ये क्वेश्चन होता है गलत। आंसर इस क्वेश्चन का इनफाइनाइट, ठीक है, जब वो करंट को मेजर ही नहीं करता वोल्ट मीटर तो इनफाइनाइट ही होगा ना, सोच के देखो। चलिए तो एक और क्वेश्चन देखिए इस क्वेश्चन का। मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करना, पीडीएफ जरूर लीजिएगा, इसकी रिवीजन चाहिए, ठीक है। बताइए it's not a true solution, इसमें से कौन सा ट्रू सॉल्यूशन नहीं है? एक इसमें से मिक्सचर है, ट्रू सॉल्यूशन नहीं है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अच्छा वैसे है तो सारी सोच समझ के देना पड़ेगा आंसर। आंसर क्या है इसमें? एक दे रखा है, ठीक है, स्मोक, ठीक है, बाकी सब तो आसान है, बाकी सब एक ही चीज है, मिक्स रहता है या फिर एक ही दिखाई देता है, बस स्मोक जो है धुआं, वो ट्रू सॉल्यूशन नहीं, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिएगा। इसमें से कौन सा नेचुरल पॉलीमर है, कमेंट करिए, बताइए नेचुरल पॉलीमर कौन सा है।
भाई डेली टेस्ट दोगे तो अपने आप आपको आउटपुट दिखाई देगा, है ना। जब आप डेली किसी चीज़ को करने लग जाते हो तो 10-15 दिन में आपको ऐसा लगता है कि यार हाँ यार ये चीज़ तो बड़ी आसान है, करी हुई है, आसान है, है ना, वैसे ही करना है हमें भी। अच्छा, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर सेलुलोस, सेलुलोस इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, sonar is based on the principle of which of the following. Sonar कौन से प्रिंसिपल पर बेस्ड है? आंसर क्या है? चलो तो आंसर क्या है? सोनार कौन से प्रिंसिपल पर बेस्ड है? तो आंसर है इस क्वेश्चन का दोस्तों इको, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन था। टेप रिकॉर्डर को इसमें से किसके पास नहीं रखना चाहिए? ठीक है, अगर रखेंगे तो टेप रिकॉर्डर खराब हो जाएगा। बताइए इस क्वेश्चन का, अच्छा मतलब ये भी कह सकते हैं कि ये खराब हो जाएगा। बताइए किसके पास नहीं रखना चाहिए? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? मैग्नेट, ठीक है, टेप रिकॉर्डर खराब हो जाएगा। Which of the following metal has the least melting point? दोबारा वही देखेंगे, गैस फॉर्म कौन सा, जैसे इसमें कोई गैस फॉर्म नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन उसके बाद फिर हम लिक्विड फॉर्म पे आएंगे। जब गैस फॉर्म नहीं मिलता कंपैरिजन में तो लिक्विड फॉर्म पे आते हैं। आंसर इस क्वेश्चन का क्या है? मरकरी। एक और क्वेश्चन देखिए, अर्थ की इंटेंसिटी को, अर्थ की इंटेंसिटी को मेजर करने के लिए क्या होता है? कमेंट करेगा। बिल्कुल बेटा पीडीएफ मिलेंगी, रिवीजन होगी, मैं मैराथन्स भी लगा दूंगा इन्हीं सब की, लेकिन अभी पहले पंद्रह मिनट डेली। मैं कौन सा ऐसे कहता हूँ कि एक घंटा science पढ़ो, पढ़ी नहीं जाती है एक घंटा science, लेकिन पंद्रह मिनट में प्रैक्टिस करके हम क्वेश्चन देख सकते हैं। मैं आपको इस चीज़ की गारंटी देता हूँ, आपको पेपर में group d में इतने सारे क्वेश्चन मिलेंगे इस सीरीज में से, बहुत सारे, ठीक है। मतलब समझ लो कोई क्वेश्चन बाहर नहीं निकलेगा science का इस सीरीज से। सेस्मोग्राफ इसका आंसर, न्यूमेरिकल एक दो हो सकते हैं, उसको मैं अलग से कराऊंगा। फायर एक्सटिंग्विशर जो है इसमें क्या यूज किया जाता है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। हाँ जी, इसमें से कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर बनाने में यूज में आता है, आंसर क्या इस क्वेश्चन का? चलो तो आंसर है इस क्वेश्चन का दोस्तों, कौन सा इसमें से यूज में आता है, तो हेलोन्स यूज में आते हैं, गलत कर दिए हीलियम लगा के, यही चीजें हैं, आसान क्वेश्चन है। टिंडल इफेक्ट इसमें से किसमें ऑब्जर्व नहीं होता? नाइन्थ क्लास एनसीईआरटी का क्वेश्चन बताइए, नाइन्थ क्लास एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, कह रहे टिंडल इफेक्ट इसमें से किसमें नहीं ऑब्जर्व किया जा सकता, कमेंट करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इसमें से शुगर सॉल्यूशन में, शुगर सॉल्यूशन में टिंडल इफेक्ट नहीं ऑब्जर्व किया जा सकता, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, प्राइमरी न्यूट्रिएंट, प्लांट को ये न्यूट्रिएंट तो चाहिए ही होते हैं, बताइए कौन से न्यूट्रिएंट हैं जो प्लांट को चाहिए होते हैं हर कीमत पे। बेटा अभी मैं क्विक वीडियोस भी डाल दूंगा, जो जो वीडियोस हैं वो मैं आपको डालता रहता हूँ।
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है कि नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम। इस क्वेश्चन का आंसर है एनपीके। दोबारा मैं कहूंगा कि भाई प्राइमरी न्यूट्रिएंट है एनपीके, एनपीके एक प्राइमरी न्यूट्रिएंट है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए इसके बाद, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इनहर्ट गैस का ये लिखा हुआ कि भाई मिसिबल है वाटर में, नॉट स्टेबल है, केमिकली अनरिएक्टिव, इन दोनों में से एक है कोई क्वेश्चन बताइए, केमिकली रिएक्टिव होता है या फिर अनरिएक्टिव होता है इनर्ट गैस? बताइए इनहर्ट गैस केमिकली रिएक्टिव होता है या अनरिएक्टिव? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि केमिकली जो है ये अनरिएक्टिव होता है। बहुत ही आसान क्वेश्चन। सिलिकॉन इसमें से किसमें प्रयोग में नहीं लाया जा सकता? सिलिकॉन का इसमें से क्या यूज नहीं है बताइए बेटा। पूरे 45 क्वेश्चन करने हैं, डेली प्रैक्टिस है, 15 मिनट 45 क्वेश्चन, ठीक है, 15 मिनट 45 क्वेश्चन की डेली प्रैक्टिस है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है इंक पेन में डेफिनेटली सिलिकॉन का क्या यूज होगा। एक और क्वेश्चन देखिए, बुलेट प्रूफ वेस्ट बनाने के लिए इसमें से कौन सा फाइबर प्रयोग में लाया जाता है? कमेंट करिए, अटेम्प्ट करो। आप ना डेली ये सोच के आया करो कि यार हाँ मैंने आज जितना भी कहीं पे भी science पढ़ा या कुछ भी पढ़ा, मेरा उसका क्या रिजल्ट है। मैं अगर science पढ़ रहा हूँ कहीं पे तो क्या क्वेश्चन सोल्व हो रहे हैं, तो मैं यही पंद्रह मिनट इसलिए लेके आता हूँ कि क्वेश्चन आप सोल्व करके देखो। सेम सात बजे जीके होती है पूरी, जीके आप कितनी भी पढ़ लो सात बजे टेस्ट जरूर दिया करो, टेस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए आंसर इस क्वेश्चन का कैबलर इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, ग्लाइकोल एविएशन गैसोलीन में यूज किया जाता है, ठीक है, ग्लाइसोल जो है एविएशन गैसोलीन में यूज किया जाता है, जहाज के गैसोलीन जो होता है, ठीक है, ईंधन, क्यों, किस वजह से यूज किया जाता है? कमेंट करिएगा। आंसर क्या इस क्वेश्चन, किस वजह से यूज किया जाता है, आंसर क्या है? अच्छा, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Answer increase the efficiency, petrol की एफिशिएंसी को इंक्रीज करना है, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए। सुपरसोनिक एयर जो प्लेन्स होते हैं वो शॉक वेव्स जो क्रिएट करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, बताइए बताइए। सुपरसोनिक एयरप्लेन्स जो होते हैं वो जो शॉक वेव्स प्रोड्यूस करते हैं उसे क्या कहा जाता है, बताइए आंसर क्या है। थर्टीएथ क्वेश्चन का क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? तो थर्टीएथ क्वेश्चन का आंसर है सोनिक बूम कहा जाता है उसे, उसे क्या कहा जाता है, सोनिक बूम। और क्वेश्चन देखिएगा इकतीसवां, ये करा दिया था कल, कल हो गया था। इलेक्ट्रिक हीटर्स जो है मटेरियल कौन सा यूज करते हैं इलेक्ट्रिक हीटर्स में, बताइए आंसर क्या है इसका, बताइए इलेक्ट्रिक हीटर्स में कौन सा मटेरियल यूज किया जाता है।
चलो तो दोस्तों इलेक्ट्रिक हीटर्स में कौन सा मटेरियल यूज किया जाता है? निक्रोम यूज किया जाता है। रेगुलेटेड इलेक्ट, देखो इसमें से कौन सा इलेक्ट्रिसिटी को रेगुलेट करता है? रेगुलेटेड इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई के लिए हम क्या यूज करते हैं बताइए बेटा। डेली चार बजे प्रैक्टिस करना, क्योंकि टेस्ट ना चार बजे स्टार्ट होता है और ज्यादा समय नहीं, पंद्रह बीस मिनट हार्डली, तो एग्जैक्ट टाइम पे आया करो। मैं एग्जैक्ट क्लास टाइम पे लेने के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। चार बजते हैं, टेलीग्राम चैनल ओपन किया, Aman sir wifistudy class का लिंक खोला और आगे क्लास में पीडीएफ भी मिल जाती है, बाकी क्लासेस भी मिल जाती हैं। जेनो डायोड इसका आंसर है। इसमें से कौन सा एलिमेंट जो है लिक्विड स्टेट में पाया जाता है रूम टेम्परेचर पे? इजी क्वेश्चन बताइए, लिक्विड स्टेट में पाया जाता है रूम टेम्परेचर पे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो तो इसमें से क्या रूम टेम्परेचर में पाया जाता है, तो आंसर इस क्वेश्चन का देखो, जैसे अभी इसमें ना क्वेश्चन में बी आर भी दे रखा है, एच डी भी दे रखा है, ठीक है। अब है तो दोनों ही ऑप्शन में, इसको अभी हम जो है होल्ड करके चलेंगे क्योंकि इसमें एच डी भी दे रखा है और बी आर भी दे रखा है, ठीक है। और ये नहीं बोला कि मेटल है या नॉन मेटल, ठीक है। अगर मेटल बोलता तो हम एच डी लगा देते, नॉन मेटल बोलता तो हम बी आर लगा देते, ठीक है। स्पेसिफाइड क्वेश्चन नहीं है। Coil in heater is made up of, वही सेम है, जब भी हीटर वाला क्वेश्चन आएगा आंसर एक ही लगेगा। बताइए क्या आंसर लगेगा, कमेंट करिएगा, ठीक है। आंसर क्या है? आंसर है नेक्रोम, इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप के बीच में जो डिफरेंस है वो कैसे ऑब्जर्व किया जा सकता है, क्या किससे पता लगा सकते हैं हम कि भाई टेलीस्कोप। बेटा सात बजे मैं एक टेस्ट कराता हूं, वो टेस्ट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम से ही आप एक्सेस कर सकते हो और वो टेस्ट बहुत जरूरी है पूरा, मतलब एक प्रॉपर तीन सेट होते हैं, पचहत्तर क्वेश्चन यानी कि पच्चीस क्वेश्चन ईच, और पूरा पच्चीस क्वेश्चन के हिसाब से रखता हूं मैं और लेवल बढ़ाता हूं उसमें, तीन तीन सेट होते हैं। सात बजे आप wifistudy पे वो टेस्ट दे सकते हो, डेली का टेस्ट है सात बजे। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जीके पूरी टेस्ट हो जाएगी आपकी। आंसर इस क्वेश्चन का साइज ऑफ लेंस, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसमें लिंक आएगा अमन सर wifistudy में। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए इसमें से क्या प्रयोग में लाया जाता है, बताइए। केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना है तो क्या प्रयोग में लाया जाएगा? बैटरी, ठीक है, बैटरी को प्रयोग में लाया जाता है। एक और क्वेश्चन देखिए, सबसे लो मेल्टिंग पॉइंट, अब इधर तो गैस देख सकते हैं, है ना, इधर गैस फॉर्म देखी जा सकती है, आसान है इधर से, ये क्वेश्चन आसान है, ठीक है, ये क्वेश्चन आसान है। फ्री होते ही टेलीग्राम चैनल में, मतलब इस क्लास से फ्री होते ही टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाना। आंसर इस क्वेश्चन का, ये इसका आंसर जेनोन। एक और क्वेश्चन देखिए thirty eight, major component of natural gas, natural gas का मेजर कंपोनेंट क्या है?
चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? नेचुरल गैस का जो मेजर कंपोनेंट है वो क्या है? तो इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों मीथेन है, डेफिनेटली आसान क्वेश्चन हो गया। लिनसीड इज ऑब्टेन्ड, जो अलसी होते हैं ना, जो सर्दियों में यूज करते हैं अलसी को, ठीक है। डियर निकिता आपके लिए भी आसान हो जाएगा, प्रैक्टिस करो। देखो यार मैं सिंपल से कहता हूँ, स्पीड एक्यूरेसी बढ़ाओ और प्रैक्टिस करो, दो तीन चीजें करना लग जाओगे, अपने आप स्कोर बढ़ेगा। कराने को मेरे पास एक घंटा होता है, चार से पाँच मैं करा सकता हूँ, लेकिन मैं सिर्फ पंद्रह मिनट बीस मिनट क्यों कराता हूँ? क्योंकि मैं चाहता हूँ सिर्फ क्वेश्चन देखो प्रैक्टिस हो। ये समय ही ऐसा है कि आप क्वेश्चन देखो प्रैक्टिस हो, सात बजे भी प्रैक्टिस, चार बजे प्रैक्टिस, बस अलग अलग सब्जेक्ट की, ठीक है। टाइम अलग अलग दे रहा हूँ कि अच्छा कोर सब्जेक्ट प्रैक्टिस हो। फ्लेक्स इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, स्ट्रॉन्ग एसिड इसमें से कौन सा है बताइए, इसमें से कौन सा स्ट्रॉन्ग एसिड है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? तो इसमें से कौन सा स्ट्रॉन्ग एसिड है? तो दोस्तों आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है, ठीक है। ट्राई, जिसमें मोनो है, डाई है, ट्राई होगा तो डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग ही होगा, है ना। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या नहीं। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, Bakelite is a polymer of phenol, और दूसरा क्या होता है? बेकलाइट में फिनोल होता है और क्या होता है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। What is there in Bakelite, phenol और उसके साथ क्या? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अभी तक आंसर नहीं आया अभी तक। जब दो तीन बच्चे आंसर दे देते हैं मैं ये समझ जाता हूं कि आंसर आ गया। अब अब आप बाकी मन में ही जो है आंसर ले रहे हैं अपने, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आंसर एक आ गया, एक बच्चे ने दिया फॉर्मेल्डिहाइड, सबसे पहले आंसर सुनील के द्वारा दिया गया है। एक और क्वेश्चन देखिए, बोन ब्लैंक जो अस्थियां होती है वो किससे मिलती है? बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत कॉमन सी बात है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए डियर करीना। और जिसको नहीं आता कोई दिक्कत नहीं है, सीखते जाओ, पीडीएफ लेना, रिवाइज करते जाओ। ये पीडीएफ हंड्रेड परसेंट आती है, लिखा हुआ मिलता है टेलीग्राम में, specially four PM science special question, यानी कि रोज की एक प्रैक्टिस पीडीएफ है। आप अभी पढ़ेंगे, उसके बाद पीडीएफ ले लेंगे, डाउनलोड करके एक बार रिवाइज कर लें, ठीक है। डेली रिवाइज करें, हर दिन अलग क्वेश्चन होंगे, ठीक है। बोन डिस्टिलेशन से एक और क्वेश्चन देखिएगा, कार का जो स्पीडोमीटर होता है वो क्या मेजर करता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, वेलोसिटी के कौन से ऑप्शन को सही बताएंगे, और group d में ऐसे सवाल बहुत आते हैं। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। तो, तो आंसर है इस क्वेश्चन का दोस्तों इंस्टैंटेनियस वेलोसिटी, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, कमेंट करिए, manufacturing of iron from the iron ore involve which of the following. Answer क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए।
मैं क्विक वीडियोस का कंटेंट देता रहता हूँ आपको, ठीक है, वो ज़रूरी होता है इसलिए मैं प्रोवाइड करा देता हूँ, पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा, क्विक वीडियोस का कंटेंट भी, ठीक है। तो आप देख लिया करो टाइम निकाल के। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? रिडक्शन इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, sugar which is not disaccharide, इसमें से कौन सी शुगर डाइसेकेराइड नहीं है? कमेंट करिए कौन सी इसमें से शुगर जो है डाइसेकेराइड नहीं है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? कौन सी शुगर डाइसेकेराइड नहीं है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन? चलिए पॉलीसेकेराइड बोले, चल तो आंसर इस क्वेश्चन का क्या है? गैलेक्टोस, गैलेक्टोस इसका आंसर। तो हमारे हो गए आज के 45 क्वेश्चन। देखो अभी आप क्या करो, डेली तो 4 बजे की हैबिट आपकी होनी चाहिए, लेकिन यार जो 10 मिनट भी लेट आ रहा है ना आपके लिए बहुत बेकार हो जाएगा काम, ठीक है, क्योंकि अगर आप 10 मिनट लेट आ रहे हैं अपने क्वेश्चन छोड़ दिए बहुत सारे। एग्जैक्टली 4 बजे wifistudy पे आया करो और शाम को 7 बजे, शाम को 7 बजे जीके की प्रैक्टिस। टेलीग्राम चैनल ये है अमन सर wifistudy, इसमें मैं सारी क्विक वीडियोस डाल रहा हूँ, सर्च कर लो एक बारी Aman sir wifistudy, PDF भी आ जाएगी रिवीजन के लिए, सब कुछ आ जाएगा, ठीक है, जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे कनेक्टेड उसमें जुड़ना और एटलीस्ट कनेक्ट हो जाए सो that कि मैं आपको गाइड कर पाऊँ। इस समय टेस्ट की बहुत जरूरत है, मैं टेस्ट आपको मैक्सिमम प्रोवाइड करा रहा हूँ टेलीग्राम चैनल पे, पीडीएफ, क्विक वीडियोस, छोटी छोटी वीडियोस होती है जैसे स्टैटिक जी की छोटी छोटी वीडियो, ठीक है, सारी मैं आपको एक एक मिनट दो दो मिनट वाली वीडियोस प्रोवाइड करा रहा हूँ, ठीक है। सारे आप सर्च कर लो एक बार, ज्वाइन कर लो। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट क्लास में। बाकी सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को Subscribe करिए। 7 बजे वाली क्लास जरूर मिलेगी। सुनील मैंने डाली थी यार 17 और 18 की, थोड़ी लेट डाली थी लेकिन डाली थी, मैंने मिस नहीं करी होगी। अगर करी है तो 17 18 की पीडीएफ मैं जरूर डाल दूंगा दोबारा एक बार, ठीक है, अगर आप मिस होगी किसी, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपसे, मिलते हैं अभी बाकी क्लासेस में, आप टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाइए। सेशन।